Om Shanti. World almighty authority हम बच्चों को ड्रामा का राज बताकर हमें विशाल बुद्धि बनाते हैं और ड्रामा के हर सीन को देखते हुए साक्षी दृष्टा रहने की शिक्षा भी देते हैं। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 21 अप्रैल 2023 के मधुर महावाक्यों को। Aaj ki Murli का सार है, हर एक के सिर पर अनेक जन्मों के विकर्मों का बोझा है, हिसाब किताब की भोगना है जिसे योगबल से ही चुकतू करना है। बाप समान साक्षी किस बात में बनना है? बाप को किसी बात का अफसोस नहीं होता। बाप का अंतिम डायरेक्शन कौन सा है? मीठे मीठे बच्चे, अब जाना है परम धाम। शिव बाबा संगम युग में आकर क्या करते हैं? श्रेष्ठ बनाते, सुखी बनाते, डायरेक्शन देते, हम बच्चों को समझाते, सहज राजयोग सिखलाते, भारतवासी बच्चों को विश्व का मालिक बनाते, अनेक धर्मों का विनाश कर एक आदि सनातन देवी देवता धर्म स्थापन करते, सतयुग की स्थापना करते, देवता धर्म वालों को पढ़ाते, स्वर्ग का साक्षात्कार कराते, सदा शांत सदा सुखी बनाते, माया के दुखों से लिबरेट करते। हम बच्चे किन बातों को जानते और समझते हैं? ड्रामा का राज, इस सृष्टि में बहुत दुख है, बाबा हमको पढ़ाकर स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। इस दुनिया का सुख अल्पकाल काग विष्ठा समान है। हम बच्चे किन बातों को जानते और समझते हैं? ड्रामा का राज, इस सृष्टि में बहुत दुख है, बाबा हमको पढ़ाकर स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। इस दुनिया का सुख अल्पकाल काग विष्ठा समान है। हर एक चीज़ सतो प्रधान होती है, फिर सतो रजो तमो होती है। परमपिता परमात्मा स्वर्ग का रचयिता है तो ज़रूर यहाँ आया होगा। बेहद का बाप वर्षा लेने वाले बच्चों को कौन सी बातें समझाते हैं? समय नज़दीक होता जाता है, समय किसी के लिए नहीं रुकता। बाप समान हर दृश्य को साक्षी होकर देखना है। ये बुद्धि योग की मुसाफरी है जो हमें करनी है। निरंतर उस बाप को और सुख धाम को याद करना है। हमें यह शादी मुरादी तीर्थ आदि कुछ भी नहीं करने हैं। इस पुरानी दुनिया से ममत्व निकाल देही अभिमानी बनना है।
क्या होने से क्या होता है? श्रीमत पर चलने से श्रेष्ठ बनते, पांच विकारों का संन्यास करने से चक्रवर्ती राजा बनते, औरों को सुख देने से बहुतों की आशीर्वाद मिलती, कल्प की आयु लाखों वर्ष कहने से मनुष्यों की बुद्धि से सतयुग का नाम गुम हो गया। अभी स्वदर्शन चक्रधारी बनने से भविष्य में चक्रवर्ती राज्य भाग्य के अधिकारी बनते। अपने साथियों को बाप के संग का रंग लगाने से उनके संग का रंग हमको नहीं लगता। अंतिम समय में हीरे तुल्य जीवन बनाने से सारे कल्प के अंदर हीरो पार्ट बजाने वाले बन जाते। कलयुग में क्या क्या है? बीमारी, त्राही त्राही, कब्र दाखिल, रोना पीटना, गंदी दुनिया, बच्चे धन के लिए बाप का खून करते, पतित दुनिया, दुखी मनुष्य, लड़ना झगड़ना, विकर्मों का बोझा, कयामत का समय। हमें किन बातों की धारणा करनी है? सर्व को सुख दे आशीर्वाद लेनी है, तपस्या कर सर्विस के लायक बनना है, श्री श्री की श्रेष्ठ मत पर चल पूरा संन्यास करना है, इस कयामत के समय में सबसे बुद्धि योग तोड़ देना है, सिर से अनेक जन्मों के विकर्मों का बोझ उतारने के लिए सर्वशक्तिमान बाप की याद में रह बल लेना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। ये कयामत का समय है। इस समय हमें अपना बुद्धि योग इस पुरानी दुनिया से निकालना भी है और साथ-साथ पुराने विकर्मों का बोझ जो सर पर है उसे भी ख़त्म करना है, और वो तब होगा जब हमारे अंदर याद का बल होगा। तो सर्वशक्तिमान बाप की याद से स्वयं में शक्ति भरकर हम अपने विकर्मों के बोझे को समाप्त करेंगे। ओम शांति।